इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और पूरी और सही जानकारी देने वाले हैं trupara ER tablets के बारे में। आज हम जानेंगे कि कौन सी समस्या होने पर इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है, डॉक्टर्स पेशेंट को देते हैं, इसको लेने के बाद कौन-कौन से फ़ायदे हो सकते हैं, कौन-कौन से नुकसान यानी साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसके डोज किस प्रकार से लेने चाहिए और इसमें कौन सा साल्ट होता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसमें यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इस टैबलेट के अंदर पैरासीटामोल 650 mg की मात्रा में पाया जाता है। आप, हम आपको बता दें बहुत ही ज़रूरी जानकारी इस टैबलेट के बारे में। तो कोई भी व्यक्ति इस टैबलेट को कभी भी डॉक्टर की सलाह के बिना परचेज करके अपने आप इस्तेमाल ना करे, वरना आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। और आपको बता दें हम अपने चैनल पर इस दवाई का कोई प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, ना ही इसकी जानकारी देने के लिए हमने किसी कंपनी या ब्रांड से कोई पैसा लिया है। हम फ्री में आपको इस दवाई की पूरी और सही जानकारी देने जा रहे हैं। तो हम बात कर लेते हैं इसके यूज़ की, कौन कौन सी समस्या में इसको यूज़ करते हैं, डॉक्टर हमें देते हैं। तो जोड़ों में दर्द, उसके साथ में बुखार है तो इस टैबलेट को यूज़ किया जाता है। खाली बुखार है, आपको सर में बहुत तेज़ दर्द है तो इसको यूज़ किया जाता है। बदन दर्द है तो भी इसको यूज़ किया जाता है। मलेरिया बुखार है तो भी आपको इसको यूज़ किया जाता है। साइटिका का दर्द है तो भी आप इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं, डॉक्टर इसको देते हैं। स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम है तो भी दर्द, दर्द इसको यूज़ कर सकते हैं। एडी में दर्द है तो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस का दर्द है तो इसको यूज़ कर सकते हैं। वायरल फीवर में इसको यूज़ किया जाता है। मांसपेशियों में दर्द होने पर भी इसको यूज़ किया जाता है। डेंगू बुखार में भी इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। चिकनगुनिया बुखार में भी इस टैबलेट को दिया जाता है। और आपको बता दें कि टाइफाइड बुखार में भी इसका यूज़ किया जाता है। पैरों में दर्द है उसके साथ में बुखार है तो इसको यूज़ कर सकते हैं। कमर दर्द है, बुखार है साथ में तो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। मोच है, कलाई में दर्द है, माइग्रेन का दर्द है, प्रेगनेंसी में कमर दर्द का, कमर का दर्द है, गर्भावस्था में ऐंठन है, प्रेगनेंसी में सर दर्द है, प्रेगनेंसी में दर्द है, नसों में दर्द है, काफ़ी हाथों में दर्द है, पूरे शरीर में कहीं भी दर्द है तो इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही प्रभावी होती है ये दवाई। तो किसी भी प्रकार का दर्द हो, उसके साथ में बुखार हो या कोई भी बुखार हो तो इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। काफ़ी फ़ायदेमंद ये दवाई होती है। बात करें साइड इफ़ेक्ट की, तो साइड इफ़ेक्ट इसके वैसे तो कुछ ज़्यादा नहीं पाए जाते हैं, फिर भी अगर आप इसको ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो लीवर को प्रॉब्लम हो सकती है, एडिमा की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको ऊंघाई आ सकती है, एनीमिया की प्रॉब्लम हो सकती है, चक्कर आने की शिकायत हो सकती है, कब्ज़ हो सकती है, पीलिया की प्रॉब्लम हो सकती है, सूजन हो सकती है, लाल चकत्ते हो सकते हैं। ये सभी साइड इफ़ेक्ट आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलते हैं। तो आप तुरंत उन डॉक्टर से संपर्क करें जिन्होंने आपको ये दवाई दी है, तो हो सकता है वो इसकी जगह आपको दूसरी दवाई दे देंगे। बात करें डोज़ की, तो डोज़ आपको ठीक उसी प्रकार से लेना है जैसे आपके डॉक्टर बताएं। अपनी मन मर्जी से इसका डोज़ ना तो कम मात्रा में लेना है ना ही ज़्यादा मात्रा में लेना है, वरना आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। तो trupara ER टैबलेट के बारे में आपको थोड़ी सी भी जानकारी हमारे द्वारा जो दी गई है वो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि और लोगों को भी इस टैबलेट के बारे में पूरी और सही जानकारी मिल सके। हम अपने चैनल पर सभी प्रकार की दवाइयों की जानकारी फ्री में आपके लिए लेकर आते रहते हैं। आप भी चाहते हैं ऐसी जानकारी पाना तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। आपसे बहुत जल्दी मिलेंगे। Thank you so much.